हेलो अरबिया, तन्विया, आस्था, सुधाकर, कैसे हो? हेलो ज्ञान सिंह। तो actually I am very sorry यार कि मेरे को आज दो तीन मिनट लेट हो गया। उसका कुछ रीज़न है कि बहुत ही ज़्यादा भूख लगी थी एंड आज संडे है तो आज मेस भी एक टाइम था, तो दैट्स वाई कि मैंने थोड़ा सा मैगी करने में मैं बिजी था, सो थोड़ा सा लेट हो गया। तो एक चीज़ देखना attempt the NEET UG seven times before the actual NEET UG 2023। तो आपकी एग्जामिनेशन मेरे दोस्तों मार्च मार्च 19 से लेकर अप्रैल 30 के बीच में हर संडे आपको मिल जाएगा एक क्वेश्चन पेपर। इसके बीच में आपको ऑफलाइन में भी मिल जाएगा 10 सेंटर पर, आपको ऑल इंडिया रैंक प्रेडिक्ट कर भी मिल जाएगा इसके बीच में। हेलो सुप्रिया, कैसे हो? और वहाँ पर आपको वाउचर्स भी मिलने वाले हैं अगर आपकी रैंक अच्छी आती है तो। तो VD1 आप कोड यूज़ कर सकते हो Vaibhav Deshmukh वन, ताकि आप इसके अंदर एनरोल हो जाओ। हेलो सोनाली, कैसे हो? तो आज का हमारा सेशन बहुत बढ़िया है। प्रोडक्ट वैल्यू ऑफरिंग से मेरे दोस्तों स्टोर Subscription है, प्लस Subscription है, आइकॉनिक Subscription है। तो आप अपने ड्रीम कॉलेज को क्रैक करने के लिए इसे चूज कर सकते हो। यहाँ पर आपको सब कुछ डिटेल दिया है। इसके अंदर भी आपको सेम कोड यूज करना है VD1, that is the Vaibhav Deshmukh one. Hello Vartika, कैसे हो? मैं बहुत बढ़िया हूँ। बढ़िया इन सेंस की यार अच्छा चल रहा है। आज संडे है ना बेटा, तो हमारे यहाँ पर ना फ्राइडे को गुड फ्राइडे था, कल सैटरडे को तो छुट्टी थी कॉलेज को और आज भी छुट्टी थी बेटा। तो अपकमिंग बैचेस है मेरे दोस्तों NEET UG by the top educator Shaurya batch है, लक्ष्य बैच है NEET UG twenty four twenty fifth के लिए, इसके अंदर एनरोल कर सकते हो। विश्वास बैच है मेरे दोस्तों NEET UG twenty four, Aram batch है NEET यूजी ट्वेंटी फाइव के लिए, आपकी प्राइस भी बहुत कम है। Store subscription plus subscription again आपको इसके अंदर मिल जाएगा, कोड है VD1। हेलो भक्ति, कैसे हो? नरगिस कैसे हो? क्लास ट्वेल्थ की लाइव बैच है मेरे दोस्तों NEET यूजी ट्वेंटी फोर के लिए, साहस बैच और अभ्यास बैच। प्राइस बहुत ही कम है, ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड तक है, मतलब कुछ भी नहीं है। यस, एंड इसके अंदर क्लास इलेवन के लिए भी बैचेस NEET यूजी ट्वेंटी फाइव के लिए, प्राइस ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड तक है, मतलब कुछ भी नहीं है again. And get set to cracked, yes के अंदर आपको मेरे दोस्तों Unacademy की स्कॉलरशिप टेस्ट मिलने वाली है, अप टू नाइन्टी परसेंट तक स्कॉलरशिप मिल सकता है ऑनलाइन, उसी के साथ ऑफलाइन प्रोग्राम्स के बीच में। इसके अंदर आप एनरोल कर लो, हमारा कोड यूज कर लो VD1। यस, सभी लोग तैयार होंगे मेरे दोस्तों? Are you ready? Hello hello hello, सभी लोग थोड़ा सा कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर करो, थोड़ा सा जोश के साथ आ जाओ, क्योंकि आज का session one of the best question है, one of the best question को सॉल्व करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले, तो आज आपको मजा आने वाला है। यस सुधाकर, चलेगा तो चलेगा। आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। Fastest distribution of some injectable material medicine with no risk of any kind can be achieved by veins. Very good मेरे दोस्तों, जो वेंस होती है उसे हम चूज करते हैं क्योंकि वेंस थोड़ा सा आपका सुपीरियर होता है मेरे दोस्तों, थोड़ा सा अपर डायरेक्शन में होता है। यहाँ पर ब्लड प्रेशर भी थोड़ा सा कम होता है with respect to the arteries, so that's why हम वेंस को चूज करते हैं। ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which one of the following statements about the particular entity is true. किसी भी चीज के अंदर आपको ट्रू स्टेटमेंट को पकड़ना है मेरे दोस्तों, क्वेश्चन बहुत ज्यादा सिंपल है। Centromere is found in the animal cells which produces aster during the cell division. The gene producing और the gene of the producing insulin is present in every body cell. Nucleosome is formed by the nucleotides and again DNA consists of the core of eight histones. Question बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे निगलेक्ट मत करना। ऑप्शन बी आएगा मेरे दोस्तों, क्योंकि इंसुलिन जो बनाने वाला जीन होता है मेरे दोस्तों, हमारा जो डीएनए होता है हर सेल के अंदर सिमिलर होता है। Option B is the correct answer. But यहां पर बाकी के सेल्स के अंदर एक्सप्रेस नहीं करता है, वो बस हमारे पैनक्रियाटिक सेल के बीच में एक्सप्रेस करता है। बहुत बढ़िया।
कोर दिया है, इनकरेक्ट आएगा बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड है बट neet में आ सकता है। अगर इस क्वेश्चन को आप अच्छे से सॉल्व कर लोगे मेरे दोस्तों तो आराम से हो जाएगा। Yes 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 Sunit Kumar, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेगे तो आपको हार्ड क्वेश्चन अगर सॉल्व कर लोगे तो थोड़ा सा ईजी वाले क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। बाकी आपकी जिंदगी में क्या चल रहा है बेटा, संडे वगैरह कुछ होता है क्या? तो इस कंडीशन के अंदर देख लो मेरे दोस्तों, मेल अफेक्टेड है, उसके अंदर फीमेल भी अफेक्टेड है मेरे दोस्तों, उसकी प्रोजेनीज और मेल भी अफेक्टेड है, बट यहाँ पर ये वाली फीमेल उसकी बीवी अनअफेक्टेड है। तो इस कंडीशंस के अंदर मेरे दोस्तों यह जो आपका डिसीज है यह आपका होमोजाइगस है मेरे दोस्तों, ठीक है। मतलब क्या है, मेल स्मॉल ए स्मॉल है और फीमेल कैपिटल ए स्मॉल है इस कंडीशन के अंदर। तो option A must be the correct answer. ये क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड लेवल का था। तो the female parent is heterozygous, that is the capital A small A. And ये जो आपका डिसीज है ये आपका रिसेसिव डिसीज होने वाला है, जो कि ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, leguminous plants are able to fix atmospheric nitrogen through the process of symbiotic nitrogen fixation. तो अब आपको बताना मेरे दोस्तों कि कौन सा ऑप्शन आपका इनकरेक्ट होने वाला है। स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन थोड़े से बड़े हैं बट उसके बाद हम सिंगल लाइन क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। Please do not skip any question because today session is one of the best important session. Okay, यहाँ पर एक सिंपल चीज देखना मेरे दोस्तों, इनकरेक्ट पूछा है तो leghemoglobin scavengers oxygen and it is the pinkish in the colour, ये भी करेक्ट है मेरे दोस्तों। Nodules act as the sites for the nitrogen fixation, ये भी करेक्ट है मेरे दोस्तों। The enzyme nitrogenase catalyse the conversion of atmospheric nitrogen to the ammonia, ये भी करेक्ट है बेटा। But nitrogen is insensitive to oxygen, ये ऑप्शन इनकरेक्ट है। रीजन क्या है मेरे दोस्तों, क्योंकि नाइट्रोजन इज आपका सेंसिटिव होता है बेटा, in the presence of oxygen वो फंक्शन नहीं कर पाता, in the presence of oxygen वो फंक्शन नहीं कर पाता, तो सेंसिटिव होता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, जो the following is a xerophytic plant and in which the stem is modified into the flat green and succulent structure. Xerophytic मतलब क्या मेरे दोस्तों, कि उसके पास पत्ते वगैरह नहीं है, लीव्स मॉडिफाइड है उसके अंदर, मतलब लीव्स कम हो चुके हैं मेरे दोस्तों, एंड स्टेम जो है, स्टेम इसके अंदर मॉडिफाइड है फ्लैट ग्रीन ऑर्गन के बीच में। भाई इसका ऑप्शन आ जाएगा मेरे दोस्तों ओपुंशिया, इसके अंदर आप क्या कह सकते हो, फाइलोक्लेड। बहुत बढ़िया बेटा, फाइलोक्लेड आप इसको कह सकते हो, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के है सामने है, which of the following are use in the gene cloning. Gene clone करने के लिए किसे यूज करोगे, न्यूक्लियोइड्स को, लोमाजोम्स को, मीजोसोम्स को और प्लाज्मिड्स को। तो इसका आंसर बहुत ज्यादा सिंपल है मेरे दोस्तों, जीन की क्लोनिंग करनी है तो हम प्लाज्मिड्स को यूज कर सकते हैं क्योंकि हमारी जीन टैक्सी होने वाली है। बहुत बढ़िया आस्था, बहुत बढ़िया सुनीत कुमार, दिलीप कुमार, उसके बाद है सोनाली वर्मा, अरबिया, वर्तिका, सुप्रिया, नीतू, medical student, Nargis and Sudhakar. Very nice बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, when domestic sewage mixes with the river water. अगर जस्ट सपोज कि मेरे घर के मेरे दोस्तों सीवेज वाटर बनता है, हमारे पूरे कॉलोनी का सीवेज वाटर बनता है, एंड अगर हम उसे एसटीपी के अंदर डालने के बावजूद, नहीं तो विदाउट एनी एसटीपी प्रोग्राम्स, अगर मैं उसे डायरेक्टली रिवर के अंदर छोड़ता हूँ तो क्या हो जाएगा कि रिवर के अंदर हमारा क्या हो जाएगा बेटा, ऑर्गेनिक मैटर बढ़ जाएगा।
ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर बढ़ने की वजह से डिजॉल्व ऑक्सीजन कम हो जाएगा, उसकी वजह से मछलियां मर जाएगी, यूट्रोफिकेशन बढ़ जाएगा। So option C must be the correct answer. बहुत बढ़िया। देखो क्वेश्चन थोड़े से डिफिकल्ट लग सकते हैं बट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है। Good evening, good evening. Just wait a second, मैं हमारे टेलीग्राम पर बस एक मैसेज डाल देता हूँ। अरे यार मैंने टेलीग्राम ही अनइंस्टॉल कर दिया था, कोई बात नहीं, चलेगा। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, aestivation of petals in the flower of cotton. Cotton बेटा, कॉटन के अंदर कौन सा एस्टिवेशन पाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन, जल्दी से। कॉटन का पूछा है, आराम से हो जाएगा, क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट बेटा। कॉटन के साथ क्या होता है? कॉटन के साथ आपका चाइना रोज है बेटा, ठीक है। चाइना रोज के साथ और मेरे दोस्तों क्या होने वाला है? लेडीज फिंगर है बेटा। ये जो आपके सभी होने वाले बेटा, ये होते हैं आपके ट्विस्टेड, ठीक है। ट्विस्टेड के अंदर क्या होता है? ओवरलैपिंग होती है, वो भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर होती है। Khushboo, a very good evening. So option D must be the correct answer. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। ये क्वेश्चन पीवाईक्यू में पूछा गया है एंड मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि इस टाइप का क्वेश्चन neet 2023 में आएगा, मतलब आएगा। जल्दी से देखो, एबीसीडी को मैच करा के बता दो। क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसे अंडर एस्टिमेट मत करना मेरे दोस्तों। ऐसा ही हो जाएगा कि हमारे सामने बहुत बड़ा दुश्मन था बट उसे हमने बहुत छोटा समझ लिया। जूम करना है और अभी देखो आराम से हो जाएगा। वेरी गुड बेटा, सी ऑप्शन किन्होंने किया था? Option C is the correct answer. सबसे पहले आपका सेलेजिनेला होने वाला इक्विसेटम है मेरे दोस्तों, सैल्विनिया उसी के साथ आपका जिनको होने वाला था, तो जिनको के द्वारा आप कर सकते थे। So option C is the correct answer. Very good. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, the most apparent change during the evolutionary history of homo sapiens. अब एक चीज देखना, सबसे पहले ड्रायोपिथेकस रामापिथेकस थे, उसके बाद होमो इरेक्टस वगैरह आया, होमो हैबिलिस वगैरह आए थे, उसके बाद क्रो मैग्नन मैन, उसके बाद नियंदरतल वगैरह वगैरह चीजें, उसके बाद हम आ गए। बट एक चीज आपने नोटिस की होगी कि स्टार्टिंग से ज्यादा मेरे दोस्तों, स्टार्टिंग से ज्यादा क्या होने लगा है कि हमारी क्रैनियल कैपेसिटी बढ़ने लगी है। स्टार्टिंग में 650, 800 मेरे दोस्तों, उसके बाद 900, 1315, उसके बाद 1400, ये सभी हमारी क्रैनियल कैपेसिटीज बढ़ती जा रही है, ठीक है। So option D is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, which one of the following is now being commercially produced by the biotechnological procedures. Biotechnology के द्वारा कौन बनाता है? चलो एक हिंट दे देता हूं मेरे दोस्तों। सबसे पहले बनाया था इली लिली ने। कब बनाया था? 1983 के अंदर बनाया था क्या? तो उन्होंने बनाया था मेरे दोस्तों, और उसे हम कहते हैं ह्यूमुलिन। क्या कहते हैं? ह्यूमुलिन कहते हैं। So option D is the correct answer मेरे दोस्तों। उन्होंने ए पेप्टाइड को अलग बनाया, बी पेप्टाइड को अलग बनाया, उसके बाद में उसके बीच में डाइसल्फाइड लिंकेज बना दी। वेरी ग्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, if for some reason the parietal cells of the gut epithelium become partially non-functional, तो उसकी वजह से what is likely to happen? Please answer it in the comment section. And do not miss a single question from today's session, because today's session is one of the best session of my life, of entire almost 2.5 years. जल्दी से, क्योंकि क्वेश्चन बहुत बढ़िया है बेटा, थोड़े से हार्ड, थोड़े से सिंपल, थोड़े से मीडियम है, एकदम neet की लेवल है। Option D is the correct answer. बहुत बढ़िया, क्योंकि वहां पर प्रोटीन्स का डाइजेशन नहीं होगा, क्योंकि पेप्टिक्स और sorry parietal cells secretes HCl.
HCl activates pepsinogen. So यहाँ पर पेप्सिनोजन एक्टिवेट नहीं होगा, दैट्स वाई वहां पर प्रोटीन्स एडिक्वेटली आपके डाइजेस्ट नहीं होने वाले। Option D is the correct answer. Very great. Next question आपके स्क्रीन के सामने है, which of the following is the most appropriately defined? Important question, most appropriately defined मतलब बाकी के भी हो सकते बट मोस्ट पूछा है। मतलब अगर चार लोग करेक्ट है मेरे दोस्तों तो उनमें से सबसे ज्यादा करेक्ट कौन सा है? लाइक देखो अगर चार लोग हैं, सब लोग अच्छे दिखते हैं बट सब में से अच्छा कौन है बेटा ऐसे बताना है, तो उंगली मेरी तरफ आनी चाहिए। Thank you everyone. Host is an organism which provides food to the other organism ना। Amensalism is a relationship in which one species is benefited whereas the other is unaffected. Amensalism होता है, कमेंसलिज्म होता है मेरे दोस्तों, ये भी आपका इनकरेक्ट है। सो ऑप्शन सी आएगा, predator is an organism that catches and kills the other organism for the food. Yes, अगर आप एक चीज देखोगे मेरे दोस्तों, जो हमारा टाइगर होता है बेटा, वो क्या करता है, फूड के लिए, फूड के लिए कैच करता है, कैच करते उसे मार देता है। Just wait a second, just wait a second, मैं क्या करता हूँ, एक सेकेंड के अंदर मेरे दोस्तों मुझे बस टेलीग्राम के ऊपर मैसेज डालना है, ठीक है। तो मैंने आपसे अपना टैब रिमूव कर दिया है। जस्ट वेट अ सेकेंड, मुझे एक बार टेलीग्राम पर मैसेज डालने दो बच्चों को। डाल देता हूँ कि hey everyone we are live, everyone we are live, जल्दी से आ जाओ। Hey everyone we are live, जल्दी से आ जाओ। वेट अ सेकेंड, मैंने टैब को रिमूव कर दिया है क्योंकि मुझे यहीं से मैसेज डालना था। अगर यहीं से डाल देता तो आपको मेरा पूरा अकाउंट वगैरह दिख जाता, दैट्स वाई कि मैंने इसे निकाल दिया। जस्ट वेट अ मिनट। बाकी क्या चल रहा है? अरे यार आज सेम टाइम पर आयुष सर की क्लास है क्या? आई थिंक ऐसा है, आज दो दो क्लासेस है, फिजिक्स की भी क्लासेस आई थिंक यही टाइम पर है। चलेगा। सो ऑप्शन हमारा C is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, which one of the following techniques is safest for the detection of cancer. एक सिंपल सी चीज देखना मेरे दोस्तों, कैंसर मतलब क्या है कि हमारे यहाँ पर हमारे बॉडी के अंदर किसी भी सेल्स की हमारी एबनॉर्मल ग्रोथ चल रही है बेटा। एबनॉर्मल ग्रोथ मतलब क्या कि हमारी बॉडी उसे डिफाइन नहीं कर पा रही है, कंट्रोल नहीं कर पा रही है। तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा मेरे दोस्तों कि हमारी बॉडी की सेल्स अनडिफाइनेटली ग्रो करेंगी। उसे पता करने के लिए एमआरआई करना बहुत ज़्यादा सिंपल है मेरे दोस्तों, क्योंकि नहीं नहीं MRI is the correct answer, क्योंकि इसके अंदर सेफेस्ट है मेरे दोस्तों, आपके बॉडी को चीरना फाड़ने की कोई जरूरत नहीं है और इनकी वजह से आपके बॉडी को कोई हार्म भी नहीं होता। So option A must be the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, signals from the fully developed fetus and the placenta ultimately lead to the parturition which requires the release of, जल्दी से किस चीज का रिलीज लगेगा मेरे दोस्तों? सिग्नल्स जो कि आपके बेबी को बाहर करने के लिए, एक्सपल्जन के लिए लगेंगे बेटा। एक चीज देखना, एक छोटा सा बच्चा जन्म लेता है, कब तब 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 बेटा तब तक नाइन मंथ्स नाइन डेज तक क्या होता है कि इन एन एवरेज हम कहते हैं कि बेटा ओम के अंदर रहता है। उसके बाद एक सिग्नल दिया जाता है मेरे दोस्तों, कैसे सिग्नल दिया जाता है कि फीटस भी देता है और उसी के साथ अपना प्लासेंटा भी देता है। तो उसके बाद ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है मैटरनल पिट्यूटरी से, पोस्टीरियर पिट्यूटरी, वो जाके ऐड करता है यूटेरस पर, जो कि उसके अंदर माइल्ड कॉन्ट्रैक्शंस करके बेबी को एक्सपेल कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, यहाँ पर आपको करेक्ट मैच चूज करना है हार्मोन का, उसके सोर्स का और उसके फंक्शन का। जल्दी से Vasopressin posterior pituitary, increase loss of water through the urine, बेटा इंक्रीज नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर डिक्रीज होना चाहिए था। तो option A is the incorrect. Norepinephrine adrenal medulla, increases heart beat, rate of respiration and the alertness, ये करेक्ट है। ग्लूकागॉन बीटा सेल्स, बेटा बीटा सेल्स हमारी इंसुलिन रिलीज करती है। So prolactin posterior pituitary, anterior pituitary, तो ये भी ऑप्शन इनकरेक्ट है। So option B must be the correct answer. Very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, in eukaryotic cell transcription, RNA splicing, उसी के साथ आरएनए कैपिंग कहां पर होती है बेटा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साइट पूछिए, लोकेशन बेटा, किसी भी चीज की लोकेशन होती है ना बेटा कि कई प्रोसेस हमारी साइटोप्लाज्म के अंदर होती है, कई प्रोसेस हमारे न्यूक्लियस के अंदर होती है। सेम चीज उन्होंने पूछी है कि RNA splicing, cell transcription, RNA capping कहां पर होती है। So option B is the correct answer. यहाँ पर स्प्लाइसिंग कैपिंग हमारे न्यूक्लियस के अंदर होती है और जो हमारा प्रोसेस या आरएनए होता है बेटा उससे फिर बाद में हम कहां पर लाते हैं, साइटोप्लाज्म के बीच में लाते हैं। बहुत बढ़िया, option B is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, Given below are the four statements that from the A to D regarding the human blood circulatory system. You just have to choose the correct option from the following. Please please जल्दी कर दो, करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, neet 2010 का है बेटा, मतलब AIPMT का। हेलो स्वप्निल कैसे हो, खुशबू, सुधाकर, भूषण, जल्दी कर दो, Nikita, medical student Neetu, option A is the correct answer, बहुत बढ़िया। Arteries are thick walled and have narrow lumen as compare to the veins, ये करेक्ट है बेटा। और option D, calcium ions play a very important role in the blood clotting. अगर आपको बताया मेरे दोस्तों कैल्शियम कम हो जाता है तो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को भी अफेक्ट हो जाता है। So option A must be the correct answer. Very great बेटा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, in human female the blastocyst क्या होता है बेटा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगेन PYQ है, आज की PYQ है, हो सकता है इट इज पॉसिबल कि PYQ रिपीट हो जाए। Forms placenta even before implantation, gets implanted into the uterus 3 days after ovulation, gets nutrition from the uterine endometrium secretion only after implantation, और gets implanted in the endometrium by the trophoblast cells. अभी आपको पता है मेरे दोस्तों कि इसके पास ट्रोफोब्लास्ट सेल्स होती है, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर इनर सेल मास होता है एक डायरेक्शन के अंदर, तो ये जाके क्या करता है मेरे दोस्तों, ये जाके हमारा इंप्लांट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, the haemoglobin content per the hundred M L of the blood of a normal healthy human adult कितना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हंड्रेड एम एल ऑफ ब्लड में कितना आपका ये होता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन क्या करता है, ब्लड का, ब्लड के अंदर हमारे बेसिकली ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन करने में हेल्प करेगा। तो option D is the correct answer मेरे दोस्तों, 12 से लेकर 16 ग्राम होता है। और आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि हम एक मिनट के अंदर एक सिंगल, एक नॉर्मल अडल्ट इतना टाइम्स ही रेस्पिरेशन करता है, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, an example of endomycorrhiza, important question है। एंडोमाइक्रोजिया, माइक्रोजिया बट उसका एसोसिएशन एंडो है, मतलब कि सेल्स के अंदर बेटा, टिश्यू के अंदर किया है। तो नॉस्टॉक, ग्लोमस, अगारिकस, राइजोबियम, राइजोबियम आएगा, राइजोबियम आएगा इसका आंसर।
थोड़ा सा सोचो। ओके, सभी लोग आंसर डी कह रहे हैं, ग्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, विच वन ऑफ द फॉलोइंग, बेटा अभी मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि ये माइक्रोज है बेटा, माइक्रोजिया के बीच में किसके बीच में रिलेशन होता है, थोड़ा सा सोच के देखो। माइक्रोजिया के बीच में आपका फंगस होता है, फंगस के साथ आपका प्लांट भी होता है। तो फिर से एक बार थोड़ा सा सोच के देखो कि राइजोबियम ही आंसर आना चाहिए क्या, थोड़ा सा सोच के देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, इसको मैं बाद में ले लूंगा बेटा, डोंट वरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, one of the commonly use plant growth hormone in the tea plantations. Tea plantations के अंदर कौन सा ग्रोथ हार्मोन यूज करोगे, यह क्वेश्चन आपके neet के अंदर पूछा गया था बेटा, बहुत बार रिपीट हो चा-, हो चुका है, तो हो सकता है कि इस साल भी आ जाए। जल्दी जल्दी जल्दी, one of the commonly use plant growth hormone कौन सा है टी प्लांटेशंस के अंदर, बहुत बढ़िया। तो option D is the correct answer बेटा। इंडोल एसिडिक एसिड मतलब ही आपका ऑक्सिन यूज किया जाता है, क्योंकि वहां पर हम स्टेम कटिंग करते हैं, इस चीज के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। जल्दी से, आज ना मैं सुबह छः बजे उठ गया था, छः बजे से लेकर अभी तक शाम के पाँच बज गए बेटा, सुबह से पढ़ रहा हूँ without any using any phone वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया, सुबह से अभी तक पढ़ रहा हूँ कंटिन्यूसली। अभी मैंने थोड़ा सा ब्रेक लिया था, कॉफ़ी पी ली, उसके बाद क्लास को आ गया था, हमारे क्लास को स्टार्ट कर दिया। जल्दी जल्दी जल्दी, इसका आंसर क्या होने वाला है? Option B is the correct answer. अभी ए को देख लो मेरे दोस्तों, ए क्या होने वाला है मेरे दोस्तों, एन ओ थ्री माइनस का आपका कन्वर्जन नाइट्रोजन के अंदर, और मतलब ये डीनाइट्रिफिकेशन है। अगर बी की बात करेंगे तो डिकेइंग मास से आपका अमोनिया बन रहा है तो अमोनिफिकेशन। अगर हम सी की बात करेंगे तो बेटा सी की यहाँ पर प्लांट्स होने वाले हैं, प्लांट्स को एनिमल्स खाते हैं बेटा, तो option B is the correct answer, very great. Next question आपके स्क्रीन के सामने, जॉन्डिस किस चीज की डिसऑर्डर है? जल्दी जल्दी। हेलो मुस्कान, कैसे हो? जॉन्डिस किस चीज की डिसऑर्डर है? Excretory system, skin and the eyes, digestive system. अरे यार बेटा इसको क्या हो गया, अरे चुप तू, अरे तेरे को नहीं पूछा किसी ने यार, तू चला जा। यस, तो जॉन्डिस किसकी डिसऑर्डर है मेरे दोस्तों? जॉन्डिस हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम की डिसऑर्डर होने वाली है, the liver is affected, bile pigments का वगैरह इसके अंदर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, Kranz anatomy is one of the characteristic of leaves. जल्दी से, क्रैंस एनाटॉमी किसके बीच में होती है? हेलो neet एस्पिरेंट, कैसे हो? पोटैटो दिया है, वीट दिया है, शुगर केन दिया है, मस्टर्ड दिया है। क्वेश्चन इज वेरी सिंपल मेरे दोस्तों, तो ये आपको सी फोर प्लांट्स के अंदर पकड़ना था, तो answer C is the correct answer बेटा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, transport of the food material in higher plants takes place through. Important question बेटा, हायर प्लांट्स के अंदर फूड मटेरियल दिया है, मतलब आपको यहाँ पर फ्लोएम का पार्ट पकड़ना है, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, आंसर आराम से हो जाएगा। Transport of the food material in the higher plants, tracheids के कैसे थ्रू आएगा बेटा? ट्रैकेट्स थ्रू नहीं आएगा, ट्रांसफ्यूजन टिश्यू भी नहीं आएगा बेटा। Option D is the correct answer. Sieve elements के थ्रू आएगा, क्योंकि मैक्सिमम इसके द्वारा किया जाएगा, क्योंकि फूड मटेरियल पूछा है तो इसके अंदर आप फ्लोएम को पकड़ना चाहिए था बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which one of the following is the monoecious? Important question.
Which one of the following is the monoecious? Monoecious पूछा है मेरे दोस्तों। मोनोशियस मतलब क्या होता है कि एक सिंगल ऑर्गेनिज्म पर आपका मेल भी होता है, उसी के साथ फीमेल भी होता है, ठीक है। So option C is the correct answer, Pinus is a monoecious. इसे हमने आज तक बहुत बार सॉल्व किया है। Option C is the correct answer, very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने है। A cross in which an organism showing a dominant phenotype is crossed with a recessive parent and in order to know its genotype. मतलब हमने कैपिटल टी स्मॉल टी या कैपिटल टी कैपिटल टी इसके अंदर फर्क करने के लिए इसे क्रॉस कर दिया स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ। इसे हम कहेंगे टेस्ट क्रॉस, इसे हम बैक क्रॉस भी कह सकते हैं अगर हम उस पेरेंट्स को बैक करें बेटा। बट इस कंडीशन के अंदर हमारा रेशियो आता है वन इज टू वन बेटा। Option C is the correct answer, very great. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, the Indian rhinoceros is a natural inhabitant of which one of the Indian states. Important question है, पहले पूछा गया है, अभी क्वेश्चन आने के चांसेस कम है, स्टिल आपके मॉक टेस्ट सीरीज के बीच में रिपीट होगा जरूर। कहां से बेटा? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और असम बेटा। असम इज द करेक्ट आंसर बेटा। असम में आपका इंडियन राइनोसेरोस होता है बेटा, नेचुरल उसका इनहेबिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन आई होप सो कि विजिबल होगा, इसके अंदर आपको आंसर करना है। आई होप सो कि क्वेश्चन विजिबल होगा, नहीं है तो थोड़ा सा थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लो और इसे देख के आंसर करने को ट्राई कर दो। जस्ट ट्राई कर दो बेटा, थोड़ा सा ट्राई कर दो। अभी देख सकते हो, ठीक है। सी आंसर बेटा, ओके सी आंसर दिया है। Fixation, decarboxylation, regeneration, option C is the correct answer बेटा, सही है। Option C is the correct answer, C है। फिक्सेशन है पहला, पहला सबसे पहला फिक्सेशन है, उसके बाद डीकार्बोक्सिलेशन दिया और यहाँ पर आपका हो जाएगा रीजनरेशन। तो option C is the correct answer, इसे प्रेफर कर लो एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, black stem that is the rust of wheat किसके वजह से कॉज होता है बेटा? रस्ट ऑफ व्हीट, रस्ट दिया है मतलब क्या आएगा, जल्दी से सोच के बता दो। रस्ट दिया है मतलब क्या आ जाएगा? अल्टरनिया सोलानी, उस्टिलैगो न्यूडा, पुसिनिया ग्रामिनिस और उसी के साथ ऑप्शन आपका डी भी दिया है, but option C is the correct answer. में पता है कि पुसिनिया हमारा रस्ट कॉज करता है बेटा, जिसे हम ब्लैक स्टेम भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, secretions from which one of the following are rich in the fructose, calcium and some enzymes. किसके सिक्रेशंस के अंदर मेरे दोस्तों फ्रुक्टोज भी होता है, कैल्शियम भी होते हैं और थोड़े एंजाइम्स भी होते हैं। कोई बता सकता है इसका आंसर? कोई बता सकता है क्या इसका आंसर मेरे दोस्तों? जल्दी ट्राई करो, आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा। इसके अंदर मेरे दोस्तों हो जाएगा male accessory gland. So option A is the correct answer. Like इसके अंदर आपके सेमिनल प्लाज्मा जो होता है बेटा, सेमिनल प्लाज्मा, उसके सिक्रेशंस होते हैं। ग्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, A person suffering from a disease caused by the plasmodium experience recurring chill and the fever at a time when. पर एक चीज देखना, अगर किसी को प्लाज्मोडियम से कुछ तो खतरा हुआ है बेटा, लाइक आप इसके अंदर मलेरिया पकड़ सकते हो क्या? उसे कभी बीच बीच में ठंड हो जाए बेटा, कभी कभी गर्मी लग रही है बेटा, पसीना आता है कभी कभार। ये कब होता है यार? तीन से लेकर चार दिन के बीच में हो सकता है, कभी कभार टाइम पीरियड वैरी कर सकता है। जब पैरासाइट पर दोस्तों रैपिड मल्टीप्लिकेशन करती है, उसके आरबीसी को रप्चर करती है और वहां पर आपका हीमोजोइन रिलीज हो सकता है बेटा, ठीक है। तो उस कंडीशंस के अंदर फीवर विद द चिल्स दिखाई देंगे, जरूर होगा। यस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एबीओ ब्लड ग्रुपिंग सिस्टम में मेरे दोस्तों जो कि जीन आई से कंट्रोल की जाती है, हाँ पता है, कोडोमिनेंस दिखाती है, पता है मेरे दोस्तों। सिक्स जीनोटाइप्स है, ये भी पता है। तो फिनोटाइप्स कितने पॉसिबल है, कल ही हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया था। A blood group, B blood group, A B blood group, उसी के साथ ओ, मतलब एक दो तीन चार, चार टाइप के फिनोटाइप्स पॉसिबल होते हैं। जीनोटाइप्स छह टाइप्स के होते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, three of the following statements about the enzymes are correct and one is the wrong. तो आपको रॉन्ग स्टेटमेंट को चूज करना है, क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विच वन इज रॉन्ग बेटा? किसी के जिंदगी में ज-, गलती ढूंढना बहुत ज्यादा सिंपल चीज होती है और यही सिंपल चीज करके बता दो। Enzymes require optimum pH for the maximal activity. Enzymes are denatured at the higher temperature, but in certain exceptional organisms they are effective even at the temperatures of 80 to 90 degree Celsius. ये करेक्ट है बेटा, क्यों? क्योंकि एग्जाम्पल देख लो थर्मस एक्वेटिकस का बेटा, थर्मस एक्वेटिकस का एग्जाम्पल देखो, ये करेक्ट है। Enzymes are highly specific correct है, ये भी करेक्ट है, but option D is the not correct, क्योंकि आपके एंजाइम्स कभी भी लिपिड्स नहीं होते बेटा, प्रोटीन स्ट्रक्चर होता है, लिपिड का स्ट्रक्चर कभी भी नहीं होता। इस क्वेश्चन को कभी गलत मत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, an elaborate network of the filamentous proteinaceous structures present in the cytoplasm which helps in the maintenance of the cell shape. तो उसे क्या कहोगे, उस प्यार को क्या नाम दोगे? Yes Dilip Kumar Sharma, thylakoid, endoplasmic reticulum, plasmodilemma, उसी के साथ हमारे दोस्तों साइटोस्केलेटन। बहुत बढ़िया, क्योंकि यहाँ पर दिया है मेरे दोस्तों फिलामेंटस प्रोटीनियासिस स्ट्रक्चर है, तो इसके अंदर आपका nine plus zero, nine plus two array हो सकता है मल्टीपल जगह पर। So option D is the correct answer. Very great. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, रूट डेवलपमेंट कौन प्रमोट करता है बेटा? अब यहाँ पर एक चीज देखना, रूट ग्रोथ अलग दिया है बेटा और यहाँ पर रूट, अ, डेवलपमेंट अलग से दिया है। तो रूट डेवलपमेंट यहाँ पर अगर मैं कहना चाहूंगा तो यहाँ पर आपको राइस के प्लांट पकड़ के चलना है। राइस के ऑक्सीजन उसकी डेवलपमेंट कराता है, ग्रोथ कराता है, बट यहाँ पर आपको राइस के प्लांट पकड़ के चलना है। सो आंसर वैरी करेगा। अगर राइस दिया होता तो इसके अंदर आंसर इथाइलिन आ जाएगा। सो ऑप्शन डी अगर राइस दिया है, ऑक्सीजन बेटा यहाँ पर कैलस वगैरह दिया होता तो आपको आंसर ऑक्सीजन करना चाहिए था बेटा, ठीक है। So option D is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, गिबरेलिन जो होता है, गिबरेलिन स्टेम का इंटरनोडल इलोंगेशन कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, ये जो प्यारी सी डायग्राम है बेटा, ये जो ब्यूटीफुल सा प्राणी आपके सामने बेटा है जिसकी प्यारी प्यारी आंखें हैं, ठीक है, मतलब क्या है ये बेटा, ये हेड है, ठीक है। अगर ये बी है मेरे दोस्तों तो बी को हम पकड़ सकते हैं, शीथ है। सी को पकड़ेंगे तो सी उसको कॉलर है बेटा, मेरी कॉलर को देख लो, और उसी के साथ अगर डी को देखोगे तो उसके टेल फाइबर से, तो option C is the correct answer, option C must be the correct answer. बहुत बढ़िया, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, in genetic engineering a DNA segment that is the gene of interest is transferred to a host cell through a vector. So consider the following four agents A to D in this regard and select the correct option about the vector. आपको बताना है दोस्तों कि वेक्टर कौन सा है, बैक्टीरियम वेक्टर है, प्लाज्मिड वेक्टर है, प्लाज्मोडियम वेक्टर या उसके साथ बैक्टीरियोफेज। अगर आप बात करेंगे मेरे दोस्तों तो इसका आंसर आ जाएगा प्लाज्मिड भी एक है और बैक्टीरियोफेज भी है बेटा।
ठीक है, सो ऑप्शन आपका बी और उसी के साथ डी दोनों आंसर करेक्ट है बेटा। बी और डी दोनों आंसर करेक्ट होने वाला है इस क्वेश्चन के बीच में। यस गौरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, the fruit fly Drosophila melanogaster was found to be very suitable for experimental verification of chromosomal theory of inheritance by the Morgan Chacha and his colleagues. Reason क्या था? देखो हम किसको भी यूज कर सकते बेटा, मक्खी को यूज कर सकते थे, हनी बी को यूज करते थे, बट यार हमने इससे ही क्यों यूज किया ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर को? क्योंकि पार्थेनोजेनेटिकली करती थी बेटा ना। Single mating produces two young flies ना, मेनी स्मॉलर फीमेल इज इजीली नहीं, लार्जर फीमेल हुआ करती थी। Option D is the correct answer. वो अपनी लाइफ साइकिल अबाउट दो हफ्ते में कंप्लीट करती थी, सो दैट्स वाई उसके पास स्टडी करना ज़्यादा मुश्किल नहीं रहता था। जस्ट सपोज कि अगर मुझे बफेलो के ऊपर स्टडी करना था तो बफेलो का एक जेस्टेशन पीरियड होगा, बफेलो उसके बाद पार्चुरेट करेगी, बच्चे बड़े होने में समय लगेगा, उन बच्चों को बच्चों पर पैदा करने में बहुत समय लगेगा बेटा। So option D is the simple answer, उनकी लाइफ साइकिल बस दो हफ्ते की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, लैक ऑपेरॉन के अंदर क्या होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज के क्वेश्चन आपको थोड़े से गंदे लगेंगे जरूर, लेगा कि यार भैया आपको ये कैसे क्वेश्चंस लाए, थोड़े से हार्ड लग रहे हैं, बट यही क्वेश्चंस neet 2023 में जब आएंगे तब आपका दिल खुश हो जाएगा। Four regulatory genes only, one regulatory gene, उसी के साथ three structural genes. Option B is the correct answer. Yes NEET aspirant, क्योंकि एक जो रेगुलेटरी जीन होता है बेटा वो हम कहते हैं आई जीन, आई जीन रेगुलेटरी होता है, और बाकी के जो आपके जेड वाई ए होते हैं मेरे दोस्तों आपके स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं। इसको याद कर लो, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, अगर मेरी मानोगे तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है मेरे दोस्तों, देख लो, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन इन द पिस्टिया कैसे होता है। अगर मैं एक हिंट बता दूं तो पिस्टिया के साथ इकोर्निया भी आपका आ जाएगा, स्पेलिंग के ऊपर ध्यान मत देना, जल्दी से। Stolon offset runner sucker, option B is the correct answer मेरे दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये आपका थोड़ा सा वाटर एनवायरनमेंट के अंदर करता है तो इसके बीच में आपका ऑफसेट आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, ये प्यारी सी डायग्राम दी है बेटा, इस प्यारी सी डायग्राम को देख के बताना है कि इसका नॉमेनक्लेचर कैसे होने वाला है, कौन से शब्दों को क्या कहोगे। जल्दी से A B C D F G H I J K L M, जल्दी। ए है मेरे दोस्तों, तो ए को देख के पता चलता है कि ए हमारा है एपिडर्मल सेल, क्योंकि थोड़ा सा बाहर डायरेक्शन में बेटा एपिडर्मल सेल। अगर बी को देख के बता दूं तो मेरे को लग रहा है कि बी थोड़ा सा नजदीक वाला है, मॉडिफाइड है, तो बी हो जाएगा सब्सिडरी सेल। अगर सी को बता दूं तो सी यहाँ पर दिया मेरे दोस्तों, तो सी तो हमारा स्टोमेटल एपर्चर होने वाला है। और डी को बता दूं मेरे दोस्तों तो डी होने वाला है मेरा गार्ड सेल बेटा, डी तो गार्ड सेल बेटा। So option four is the correct answer, option D is the correct answer, option four is the correct answer. अगर आपने इस क्वेश्चन को गलत किया है उसका मतलब है कि आपकी ना, आ, आपकी आंखें कहीं तो गलत हो रही है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, द थ्री इज टू और the three prime to the five prime five phosphodiester linkages inside a polynucleotide chain serve to join. जल्दी से।
एक्सक्यूज मी, मैंने थोड़े से पढ़ने में ये कर दिया, आप समझ सकते हो यार। सुबह सात, छः सात बजे पढ़ने को बैठा था, अभी उठा हो बेटा पाँच बजे, ऑलमोस्ट इलेवन आवर का गैप है, बस एक बार खाना खाने को उठा था, तो मतलब आज दिन भर मेरी लगी लगी पड़ी है बेटा। तो one nucleotide with another nucleotide के बीच में क्या करता है बेटा, बॉन्ड प्रेफरेंस कराता है, ठीक है, इनके बीच में बॉन्डिंग बनाता है। तो क्या होता है मेरे दोस्तों, डीएनए दिया है ना, तो डीएनए के बीच में फॉस्फोडाइस्टर दिया बेटा, तो आपके न्यूक्लियोटाइड के बीच में बॉन्डिंग होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने A I P M T 2009 का क्वेश्चन है, यहाँ के आगे सभी क्वेश्चन 2009 के बेटा। As it is question paper उठाया है मैंने, एज इट इज 2009 का। अगर इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हो उसका मीनिंग है कि 2023 को तो ऐसा ही चुटकी में उड़ा लोगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है कि हार्मोन के कौन से हार्मोन के अंदर आयोडीन होता है, थायरोक्सिन is the correct answer बेटा, क्योंकि ये आपके थायराइड ग्लैंड के हार्मोन्स है और उसके लिए आयोडीन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। अब एक सिंगल, एक सिंपल इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूँ, आगे के सभी क्वेश्चंस, आगे के सभी क्वेश्चन सिंगल लाइन है, ठीक है। अगर यह क्वेश्चन पेपर, ये सिंपल क्वेश्चन पेपर आप सॉल्व करके दिखा सकते हो 2009 का, तो 2023 का पेपर आप चुटकी में सॉल्व कर सकते हो। चैलेंज लो और एक्सेप्ट करके थोड़ा सा एकदम दिमाग लगा के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लो, प्लीज रिक्वेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, which one of the following has the haplontic life cycle. पहले दो तीन क्वेश्चन थोड़े से गंदे हैं, उसके बाद सिंपल क्वेश्चन है। Which one of the following has haplontic life cycle, wheat थोड़ा सा सोच के दिखाओ, फ्यूनारिया, पॉलीट्राइकम और उस्टेलैगो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों। नहीं आशा खान, वीट कैसे होगा? अशना, अशना वीट नहीं होगा बेटा, इसे याद कर लो। गौरी फुनारिया भी नहीं होगा, नीट एस्पिरेंट, स्वप्निल बी भी नहीं होगा। यस, इसका आंसर डी आएगा, पॉलीट्राइको नहीं बेटा, उस्तिलैगो आएगा ना बेटा, हैप्लॉन्टिक दिया है तो उस्तिलैगो से बिलोंग करेगा। इसे एक बार थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लेना, क्रॉस चेक कर लेना बेटा, ठीक है। बट स्टिल इसका आंसर डी आना चाहिए, तो Ustilago should be the correct answer, एक बार क्रॉस चेक कर लेना। यस आरबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, थियोडोर चचा ने नाइनटीन सेवनटीन की, 1971 के अंदर क्या डिस्कवर किया था? Bacteriophage, free infection DNA, free infectious RNA और infectious protein. Option C is the correct answer मेरे दोस्तों, क्योंकि इसका नाम था मेरे दोस्तों वायरॉइड्स। वायरॉइड्स मतलब क्या? वायरस लाइक स्ट्रक्चर था, बट उनके ऊपर क्या मेरे दोस्तों ये नहीं था, प्रोटीन कोट नहीं था, एंड दैट्स वाई इनका जो आरएनए था वो मेरे दोस्तों लो मॉलिक्यूलर वेट का था। क्या था? लो मॉलिक्यूलर वेट का था। Option C is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, mannitol is the stored food in. Okay Ashna बेटा, मैनिटोल स्टोर्ड फूड किसने, किसमें होता है? मैनिटोल के साथ आपका लैमिनारिन भी होता है बेटा, लैमिनारिन भी होता है। तो इसका आंसर क्या होने वाला है? Gracilaria, Chara, Porphyra, Fucus. Fucus is the correct answer, क्योंकि आपके ब्राउन अल्गी के अंदर होता है बेटा, फायोफाइसी के अंदर। फायोफाइसी के एग्जांपल्स क्या है? लैमिनेरिया, सरगैसम, फ्यूकस, ठीक है, Ectyota, Ectocarpus, Dictyota. So option D is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, which of the following is a vascular cryptogam.
वैस्कुलर है, क्रिप्टोगाम छोटा स्ट्रक्चर है। जल्दी से, सेड्रस, इक्विसेटम, जिनको, मर्केंशिया। ये क्वेश्चन पीवाईक्यू में बहुत बार पूछा गया है। सेड्रस, इक्विसेटम, जिनको, मर्केंथिया। चलो मैं ऑप्शन एक और तीन को निकाल देता हूं, आपका कंफ्यूजन थोड़ा सा कम कर देता हूं। ऑप्शन डी के साथ जा रहे सभी लोग, मर्केंथिया। इक्विसेटम ने क्या बिगाड़ा है बेटा? इक्विसेटम ने क्या बिगाड़ा है? सोच के बता दो, थोड़ा सा सोच के बता दो। अगर नहीं बता सकते तो रिसर्च कर लो। देखो मैं जानबूझकर आपको प्लांट किंगडम के क्वेश्चन रिसर्च करने को बोल रहा हूँ बेटा, क्योंकि अगर आप अच्छे से सॉल्व करोगे तो आ जाएगा। Yes Gauri, there is a possibility कि इक्विसेटम हो जाए। रीजन बहुत ज्यादा सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन किसके ऊपर बेस्ड होती है? Floral characters, evolutionary relationships, morphological features या केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स। बेटा केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स को हम क्या कीमोटॉक्सोनॉमी नहीं कह सकते हैं? कीमोटॉक्सोनॉमी नहीं कह सकते बेटा, तो इसे हम क्या कहेंगे? जल्दी जल्दी जल्दी, बहुत बढ़िया। इसका आंसर मेरे दोस्तों option B is the correct answer. जब भी हम इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स देखते हैं हमारे पापा, पापा के पापा उनको, तब हमारे फाइलोजेनेटिक हो जाता है। Next question, which of the following groups of animals is bilaterally symmetrical, उसी के साथ ट्रिप्लोब्लास्टिक। इंपॉर्टेंट है बेटा, बायलैटरली सिमेट्रिकल होना चाहिए, उसी के साथ ट्रिप्लोब्लास्टिक होना चाहिए। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अहमियत रखने वाला क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा, मतलब इवन इसका इंपॉर्टेंस आपको पता भी नहीं चलेगा उतना ज्यादा है। जल्दी से, यस स्पॉन्जेस बेटा ट्रिप्लोब्लास्टिक बायलैटरल सिमेट्रिकल पॉसिबल नहीं है। सिलेंट्रेट्स नहीं बेटा, ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं। टिनोफोर्स नहीं। So option C is the correct answer बेटा। अस्केलमिन्थिस राउंडवॉर्म्स दोनों चीजें करती है। Option C is the correct answer. Next question, which of the following pairs of animals comprises only jawless fishes? Important question, 2009 का पेपर है बेटा। एट द एंड जब आपकी neet 2023 हो जाएगी तो हम चेक करते हैं कि कितने क्वेश्चन पेपर कहाँ से रिपीट हुए थे बेटा। हम हर रोज पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं, पीवाई प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करते हैं। हमने 2023 से लेकर 22 से लेकर 2009 तक पहुंच गए, मतलब देखो कितने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। लैम्प्रे हो जाएगा, हैगफिश हो जाएगा। So option D is the correct answer. Question was very simple, ठीक है। डायरेक्टली एग्जांपल से इसे आप आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लाज्मोडेस्माटा क्या है? कनेक्शन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स है, lignified cemented layers between cells, locomotory structures और membranes connecting the nucleus with the plasmalemma. Yes, बहुत बढ़िया। तो कनेक्शन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स है मेरे दोस्तों, अगर आपके पास यहाँ पर एक सेल है, यहाँ पर एक सेल है, तो इनके बीच में प्लाज्मोडेस्माटा का स्ट्रक्चर होता है जो कि ट्रांसपोर्टेशन कराता है बेटा, सही बात है। Option A is the correct answer. Yes Dilip Kumar Sharma, option A हो जाएगा। Stroma in the chloroplast of higher plants के अंदर क्या होता है? स्ट्रोमा, जैसे कि हमारे अंदर साइटोप्लाज्म होता है उसके अंदर स्ट्रोमा कह सकते हो बेटा। तो स्ट्रोमा के अंदर क्या होता है? क्लोरोफिल होता है, लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन एंजाइम्स होती है, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस होती है, राइबोसोम्स होते हैं। Important question. Bhushan option C नहीं बेटा, दिलीप कुमार शर्मा नहीं, आस्था नहीं। Yes Bhushan you are correct. अभी Sudhakar option B is the correct answer. क्यों? क्योंकि आप देखना लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शंस मतलब डार्क रिएक्शन, और डार्क रिएक्शन मतलब ही मेरे दोस्तों आपका ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है, बी आ जाएगा। Yes Swapnil, option B must be the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, सिनेप्सिस किसके बीच में होता है?
सिनेप्सिस किसके बीच में होता है? Two homologous chromosomes, a male and a female gamete, mRNA ribosomes, spindle fibers and centromere. बहुत बढ़िया, option A is the correct answer. दो होमोलोगस आपके क्रोमोसोम्स होते हैं, उनके बीच में नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स होती है, तो option A must be the correct answer, synapsis उनके बीच में हो जाएगा। अगर क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं तो कोई बात नहीं मेरे दोस्तों, उसे सुधार लो, गलत हो रहा है उसकी वजह से छोड़ देने का ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइटोस्केलेटन किस चीज़ से बना होता है? Cytoskeleton, proteinaceous filaments, calcium carbonate granules, callose deposits और सेलुलोज माइक्रोफाइब्रिल्स। जल्दी से, किससे होता है? बहुत बढ़िया, आपके प्रोटीनियाशियस फिलामेंट से ये बना होता है। सो ऑप्शन आपका A is the correct answer. इसके बीच में nine plus zero, nine plus two arrangement हो सकता है, तो प्रोटीन फिलामेंट हो जाएगा। Next question, the cell junctions called tight junction, adhering junction and gap junction कहाँ पर पाए जाते हैं? Neural tissue, muscular tissue, connective tissue और एपिथेलियल टिश्यू। टाइट जंक्शन का फायदा क्या मेरे दोस्तों, किया क्या करते हैं? लीकेज से बचाए, ठीक है। एडहरिंग जंक्शन सीमेंटिंग कराते हैं और गैप जंक्शन कम्युनिकेशन कराते हैं। ये सभी टिश्यूज आपके एबुंडेंट होते हैं एपिथेलियल टिश्यू के बीच में, एपिथेलिया के बीच में ये एबुंडेंट पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, the kind of tissue that forms the supportive structure in our pinna. ये देखो मेरे दोस्तों, ये पिन्ना थोड़ा सा बोनी लगता है, लगता है बट होता है क्या बेटा टोटल नहीं, क्योंकि ये देखो मैं इसे अरोड़ मरोड़ सकता हूँ। उसका रीजन क्या है, इसके बीच में हमारा कार्टिलेज प्रेजेंट होता है जो कि हमारे टिप ऑफ द नोज पर प्रेजेंट होता है बेटा। इसको भी देख लो बेटा, इसे ऐसे करके सकते हो। तो option A is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, the epithelial tissue present on inner surface of bronchioles as well as the fallopian tubes. आपके ब्रोंकियल्स के ऊपर और उसी के साथ फैलोपियन ट्यूब्स के ऊपर कौन सा एपिथेलियल टिश्यू प्रेजेंट होता है? आज हम थोड़ा सा स्पीड में ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, उसका एक रीजन है मेरे दोस्तों कि हमें ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने कम समय के बीच में। So option D is the correct answer. Ciliated होता है मेरे दोस्तों, तो सिलिया की वजह से इसका ट्रांसपोर्ट होना इंपॉर्टेंट होता है। फैलोपियन ट्यूब के बीच में आपका ओम ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, तो जाइगोट भी। Next question, what is not true for the genetic code? Important question. देख लो, चैलेंज ले लो मेरे दोस्तों, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस NEET में रिपीट होंगे। It is unambiguous, A codon is mRNA is read in the non-contiguous fashion, it is nearly universal और it is degenerate. यहाँ पर आपको नॉट ट्रू पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है। Option B is the correct answer मेरे दोस्तों, क्योंकि इसे कंटेंजेनस फैशन में पढ़ा जाता है, so option B is the incorrect answer. मतलब हम इसके बीच में कोई कॉमा वगैरह नहीं लगाते, इसे डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन में पढ़ा जाता है। So option B is the correct answer. Next question, removal of introns and joining the exons is a defined order in a transcription unit. उसे क्या कहोगे? आपके पास एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट है, यहाँ पर इंट्रॉन्स है, और यहाँ पर बाकी के एक्सॉन्स है बेटा। तो एक्सॉन्स को क्या करेंगे बेटा, निकालेंगे साइड में और उसे जोड़ देंगे, इंट्रॉन्स को निकाल के फेंक देंगे। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं मेरे दोस्तों स्प्लाइसिंग। और स्प्लाइसिंग ऑफ द एमआरएनए कहते हैं मेरे दोस्तों, ये शो करता है डोमिनेंस ऑफ आरएनए। क्या करता है, डोमिनेंस ऑफ आरएनए को डिफाइन करता है, शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, semi conservative replication of DNA was first demonstrated in, and मेरे चचा का नाम बता दो जल्दी, चचा मतलब साइंटिस्ट का नाम बता दो। सेमी कंजर्वेटिव मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों, दो स्ट्रैंड्स होते हैं तो उसके अंदर एक को यूज किया जाएगा एज ए टेम्पलेट, दूसरे को यूज किया जाएगा एज ए टेम्पलेट, और ये फिर बाद में दो अपने अपने नए बनाएंगे मेरे दोस्तों, तो हमारा इसके अंदर इक्वल आंसर आना चाहिए था, ठीक है। So option C must be the correct answer. आपके यहाँ पर साइकिल भी दिए मेरे दोस्तों, एनसीईआरटी के अंदर डायग्राम के द्वारा भी दिखाया है। इसके चचा के नाम क्या हो जाएंगे, चचा के नाम जल्दी बता दो, साइंटिस्ट के नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, जल्दी देख लेना। पॉइंट म्यूटेशन के अंदर क्या होता है, कोहेन एंड बोयर था, single cell mutation, single base mutation आप कह सकते हो, सॉरी फ्रांसिस क्रिक थे, ओके। तो इसका मैं एग्जांपल बता सकता हूं हमारा sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia इसका एक बहुत प्यारा सा एग्जांपल हो सकता है। So option C is the correct answer, change in the single base pair, G U G to आपका जी ए जी हो सकता है, जी एस सी वगैरह कुछ भी हो सकता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, सिकल सेल एनीमिया क्या है? ए I P M T 2009 का क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करें बेटा, पूरा question paper as it is solve कर रहे हैं जल्दी से। क्या होता है, characterise by elongated sickle like RBCs with a nucleus, with a nucleus नहीं होता बेटा, option is the incorrect. And autosomal link dominant trait, dominant नहीं होता। Cause by substitute of the valine by glutamic acid in a beta globin chain of the haemoglobin. Valine by glutamic acid होता है क्या, ग्लूटामिक एसिड बाय वैलिन होता है? जल्दी से सोच लो, सोच लो थोड़ा सा सोच लो। वैलिन बाय ग्लूटामिक एसिड होता है या ग्लूटामिक एसिड बाय वैलिन होता है? It is cause by the change in the single pair of DNA. Option D आएगा। सोचो यहां पर, सोचो थोड़ा सा सोचो बेटा। तो डीएनए में होगा तो एमआरएनए भी ऐसे भी होने वाला है। Yes very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने, थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचो, इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व करना है, क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पेडिग्री, पेडिग्री चार्ज के ऊपर बेटा एक क्वेश्चन पूछा जाता है। यस स्वप्निल, पेडिग्री के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है। जल्दी जल्दी जल्दी। यहाँ पर देखता मेल अनअफेक्टेड है, फीमेल अफेक्टेड है, मतलब क्या, स्किपिंग ऑफ जनरेशन हो रहा है बेटा, स्किपिंग ऑफ जनरेशन है, मतलब यहाँ पर डोमिनेंट डिसीज तो बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर डोमिनेंट डिसीज नहीं है। और एक चीज देखना कि मेल भी अफेक्टेड है, फीमेल भी अफेक्टेड है, मतलब यहाँ पर ऑटोसोमल होने वाला है और उसी के साथ रिसेसिव है। So option C is the correct answer, inheritance of the condition like PKU as well as the autosomal recessive trait. So option C must be the correct answer. इसका रीजन मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, फिर से करता हूँ। स्किपिंग ऑफ जनरेशन है, दैट इज वाई डोमिनेंट नहीं है, रिसेसिव है, और मेल भी अफेक्टेड है, फीमेल भी अफेक्टेड है, that is why autosomal is option C is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने है, the most popularly known blood grouping system is the ABO blood grouping system. So it is name of the ABO and not ABC. तो जो ओ होता है बेटा वो क्या रेफर करता है, जल्दी से ओ ब्लड ग्रुप को हम ओ क्यू कहते हैं बेटा, उससे हम सी भी कह सकते थे, उसे हम डी भी कह सकते थे, पर ओ ही क्यों कहते हैं? क्योंकि उसके पास कोई भी एंटीजन नहीं होता है ए और बी उसके आरबीसी के ऊपर। तो because the absence of RBC के ऊपर आपका antigen, that is why we called it as O blood group system. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, select the incorrect statement from the following. Incorrect match choose करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिंपल क्वेश्चन है। अभी पूरा आपको यहाँ पर एलिमिनेशन करना पड़ेगा, but let me tell you इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल से बता सकूँगा क्योंकि ये क्वेश्चन आउट ऑफ एनसीईआरटी से बिलोंग करता है। यस, बिलोंग करता है। तो इसका आंसर ए है मेरे दोस्तों, baldness is not the sex limited trait, baldness could happen in the females also. But अगर आप इस पैटर्न वाला बाल्डनेस देखोगे, यहाँ पर देखना फीमेल्स के यहाँ पर ये वाला बाल्डनेस होता है बेटा, अगर आप मेरे यहाँ पर देखोगे तो ये जो है मेरे दोस्तों ये थोड़ा सा नीचे जा रहा है, अंदर जा रहा है। रीजन है hormonal changes. So it is a sex influence बेटा, it is not due to the sex limited trait, is due to the sex आप कह सकते हो इसके अंदर बेटा। यस, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, जल्दी से देखना, गार्ड सेल्स किस चीज़ के अंदर हेल्प करेगी? सर आप जो Unacademy में क्लास ले रहे हो विदाउट परचेस नहीं है क्या? इतना है बेसिकली। प्लस कोर्स तो हमने उस दिन सेवेंटी नाइन रुपीज़ के अंदर परचेस किया था, वो तो वाला अलग है बेटा। और जो फ्री क्लासेस रहती है वो तो फ्री में होती है टोटली। तो गार्ड सेल्स हमारे ट्रांसपिरेशन में हेल्प करती है मेरे दोस्तों। तो क्यों? क्योंकि हमारे पास गार्ड सेल्स के अंदर स्टोमेटल पोर होता है, तो जब ये ओपन होती है तब गैसेस का एक्सचेंज होता है, जिसे हम ट्रांसपिरेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, मैंगनीज किस चीज़ के लिए रिक्वायर्ड होता है? मैंगनीज है बेटा, मैंगनीज मतलब M N, chlorophyll synthesis magnesium होता है, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस ना, सल्फर को आप अलग पोजीशन दे सकते थे, plant cell wall formation calcium आ जाएगा, photolysis of water during the photosynthesis option D is the correct answer. आपका मैंगनीज प्लस आपका क्लोरीन इसके बीच में फोटोलाइसिस ऑफ वाटर करता है, टू एच टू ओ का ब्रेकडाउन करेगा, four H plus plus four आपका इलेक्ट्रॉन्स प्लस यहाँ पर O two. Yes, next question आपके स्क्रीन के सामने, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस किसके बीच में आता है? देखो अगर ऐसे क्वेश्चंस रिपीट नहीं होंगे तो कैसे होंगे यार, रिपीट होने के चांसेस है 2023 में। जल्दी से, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस किसके बीच में होगा? क्लोरोबियम, क्रोमेटियम, ऑस्किलियोरेता और रोडोस्प्लेरियम। रोडोस्प्लेरियम आना चाहिए बेटा, रोडोस्प्लेरियम आना चाहिए। अगर मेरी मानोगे तो ऑक्सोलेथरिया होना चाहिए बेटा, ऑसिलातोरिया होना चाहिए अगर मेरी मानोगे तो। रोडोस्प्लेरियम कैसे आ जाएगा? ऑक्सीजेनिक पूछा है ना, डी ही आएगा, श्योर हो गया? Are you sure? Are you sure D है? ओके कोई बात नहीं, रोडोस्प्लेरियम तो नहीं आएगा इसके अंदर, आई थिंक सो। ये दिलीप कुमार शर्मा, ऑस्ट्रेलिया तो ये आना चाहिए था ना। ओके ठीक है, रेफरेंस देख लेंगे बेटा, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ये वाला फ्लोरल, फ्लोरल फॉर्मूला किससे बिलोंग करता है? Actinomorphic, bisexual, calyx, five fuse, corolla plus androecium, यहाँ पर फ्यूज है मेरे दोस्तों, आप उसे क्या कहना पसंद करोगे? और गाइनोशियम सुपेरियर हो रही है, यहाँ पर आपका बाइकार्पेलर दिया है। जल्दी से।
ओके, बहुत बढ़िया। तो ये फॉर्मूला आपका हो जाएगा option A is the correct answer, C नहीं सुधाकर, क्यों? क्योंकि ये फॉर्मूला आपका होने वाला है सोलानासी से बेटा, सोलानासी का फॉर्मूला है तो सोलानासी के अंदर आपका टोबैको आता है। तो option B is the correct answer बेटा, option A is the correct answer, sorry. Next question आपका, yes thank you Sonali. An example of axile placentation. Axile placentation की मैंने कुछ ट्रिक बताई थी खास करके महाराष्ट्रियन स्टूडेंट्स को, चीतड़े बेटा, ठीक है, मतलब ची मतलब क्या हो जाएगा, चाइना रोज, ठीक है, टी हो जाएगा बेटा टोमेटो के लिए, ये हो जाएगा टोमेटो के लिए, और हो जाएगा बेटा लेमन के लिए। So option D is the correct answer. इसके बीच में चाइना रोज, टोमेटो और लेमन होता है, यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है lemon, so option D is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, एरोबिक रेस्पिरेटरी पाथवे को आप अप्रोप्रिएटली टर्म क्या दे सकते हो? एरोबिक रेस्पिरेटरी पाथवे को एनाबॉलिक, कैटाबॉलिक, पैराबोलिक और एम्फीबोलिक। जल्दी से ये क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व करके रखा है, आंसर डी आ जाएगा। लीचिन तो यस, क्यों? क्योंकि इसके बीच में बेटा आपका एनाबॉलिक भी होता है और उसी के बीच में बेटा आपका कैटाबॉलिक भी होता है, तो option D is the correct answer की इन टोटल आप उससे एम्फीबोलिक कह सकते हो। Next question, reduction in vascular tissue. एक तो वैस्कुलर टिश्यू रिड्यूस हो चुके हैं, मैकेनिकल टिश्यू रिड्यूस हो चुके हैं और क्यूटिकल भी रिड्यूस हो चुका है, इवन क्यूटिकल अपसेंट भी हो सकता है। तो किसके बीच में होगा? हाइड्रोफाइट्स के बीच में, जीरोफाइट्स के बीच में, मीजोफाइट्स के बीच में, इफीफाइट्स के बीच में। वो एक चीज़ देखना, क्यूटिकल वाटर को प्रिजर्व करने के लिए लग रहा था, बट हाइड्रोफाइट्स के पास पानी की कोई कमी नहीं होती है, उनके अंदर क्यूटिकल्स वगैरह सभी अब्सेंट होते हैं, रिड्यूस होते हैं। So option A must be the correct answer बेटा, option A must be the correct answer. Dilip Kumar Sharma, क्यों? क्योंकि हाइड्रोफाइट्स के पास पानी ही पानी होता है, तो उसे बचाने को क्यों जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने देख लेना, एनाटॉमिकली फेयरली ओल्ड डाइकोटिलेडनस रूट है बेटा, डाइकॉट का रूट है आपके पास और डाइकॉट का स्टेम है, तो उसके बीच में डिस्टिंग्विश कैसे करोगे, कैसे करोगे डिस्टिंग्विश उसके बीच में? Position of protoxylem, it is the correct answer, सही है। क्यों? क्योंकि हमारा जो एंडार्च होता है बेटा, एंडार्च होता है स्टेम के बीच में, और जो एक्सार्च होता है बेटा वो हमारे रूट के बीच में होता है, करेक्ट कहा ना। सो उसके पोजीशन के द्वारा हम पता कर सकते हैं बेटा प्रोटोजाइलम कहाँ पर लोकेटेड है, अगर अंदर होगा तो हमारा स्टेम है, अगर बाहर होगा तो हमारा रूट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन के अंदर क्या फॉर्मेशन होता है बेटा? साइक्लिक है मतलब पी एस वन ही अकेला होगा, जो इलेक्ट्रॉन इससे जाएगा वही घूम फिर के इसके पास आता है। तो इस कंडीशन के अंदर अगर आपका इलेक्ट्रॉन खर्च नहीं हो रहा है तो एन ए डी एच इसके बीच में नहीं बनता है, एन ए डी एच इसके अंदर नहीं बनता है। तो option A is the correct answer. Oxygen भी नहीं बनता है क्योंकि ऑक्सीजन आपका नॉन साइक्लिक के बीच में बनता है, वहां पर फोटोलाइसिस ऑफ वाटर की वजह से। So option A must be the correct answer. इस क्वेश्चन को मैंने बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया है बेटा, फिर से एक्सप्लेन करता हूँ कि साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन के अंदर इलेक्ट्रॉन खर्च ही नहीं होता, तो एन ए डी एच नहीं बनता, पानी भी नहीं होता, बेटा पानी भी नहीं होता स्प्लिट करने के लिए, तो ऑक्सीजन भी नहीं बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, इन स्टैंडर्ड ई सी जी कौन सा करेक्ट रिप्रेजेंटेशन दिया है चारों ऑप्शन में से?
P depolarization of atria, R repolarization of ventricles, NEET aspirant, S start of systole और T end of diastole. Option A is the always correct option मेरे दोस्तों, क्योंकि पी जो होता है हमारा डिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया होता है, Q R S depolarization of ventricles होता है, टी रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल होता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, uric acid chief nitrogenous component किसके अंदर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है? यूरिक एसिड है मतलब इसके अंदर आपका लेस वाटर लगेगा, ठीक है, उसी के साथ ये आपका लेस टॉक्सिक भी होता है। तो आंसर आ जाएगा cockroach is the correct answer. Frog के अंदर नहीं बेटा, कॉकरोच, कॉकरोच के अंदर अगर आपने कभी देखा होगा तो ये आपके अर्थ्रोपोडा से भी बिलोंग करता है और इसके बीच में पेलेट के फॉर्म में रिलीज किया जाएगा बेटा, ठीक है। So option D must be the correct answer. हम यूरियोटेलिक है, अर्थवर्म नहीं आएगा, फ्रॉग भी नहीं आएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which one of the following pairs of food compounds in humans reaches the stomach totally undigested? ऐसे कौन से फूड के पार्टिकल है जो कि हमारे स्टमक तक अनडाइजेस्टेड पहुंचते हैं, उनका बिल्कुल भी डाइजेस्टेशन, डाइजेशन नहीं होता है। स्टार्च का माउथ के अंदर होता है, ओरल कैविटी के अंदर होता है, स्टार्च को रिमूव कर दो क्योंकि 30% स्टार्च सलाइवरी अमाइलेज से ब्रेक डाउन किया जाता है, ठीक है। सो फैट, सेल्यूलोज, सेल्यूलोज को डिग्रेड करने के लिए हमारे कोई पास मशीनरी नहीं होती है, तो option D is the correct answer बेटा। तो option D must be the correct answer, इसे हमने सॉल्व कर लिया है। लेट मी टेल यू कि आज हम थोड़ा सा स्पीड में क्वेश्चन सॉल्व करिए क्योंकि हमारे पास आज क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है। अगर आप देख सकते हो तो 90 क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया within a span of 45 minutes. हमारे पास अभी भी बहुत क्वेश्चन है जो कि बहुत ऑसम क्वेश्चन है, तो please wait and please try to understand कि क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होने की वजह से हम थोड़ा सा स्पीड में कर रहे हैं। आफ्टर 20 मिनट्स इस सेशन खत्म हो जाएगा। क्या पूछा है, which one of the following is correct pairing of body part and like kind of muscle tissue that it moves it. Important question है बेटा, जल्दी से। Iris involuntary smooth muscle, heart wall involuntary unstriated, बेटा यहाँ पर स्ट्रेटेड होती है, ठीक है। Biceps of upper arm smooth muscles नहीं बेटा, यहाँ पर स्केलेटल मसल्स होती है, ठीक है। एब्डोमिनल वॉल स्मूथ मसल, ये कहना वॉल दिया बेटा तो ये भी इनकरेक्ट रहेगा। So option A is the correct answer. Iris के अंदर इनवॉलेंट्री स्मूथ मसल होती है, आप यहाँ पर कंट्रोल नहीं करते उन्हें खुद से, ये ऑटोमेटिकली खुद से हो जाती है बेटा। एब्डोमिनल वॉल के अंदर भी चूज करना करेक्ट नहीं रहेगा बेटा, वॉल दिया है, वॉल दिया है। Next question, compare to the blood our lymph has, हमारे ब्लड के हिसाब से बेटा लिम्फ के पास कौन सी चीज होती है? लिम्फ मतलब टिश्यू फ्लूइड, टिश्यू फ्लूइड बेटा, लिम्फ मतलब टिश्यू फ्लूइड। तो ब्लड के अलावा टिश्यू फ्लूइड के पास क्या होता है, ज़्यादा डब्ल्यू बी सी होती है बेटा, और उसके पास आरबीसी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आरबीसी उसके अंदर जा ही नहीं पाता है। तो लिम्फ के अंदर कभी भी आपका रेड ब्लड सेल नहीं होती, बस डब्ल्यूबीसी ज़्यादा होती है जो कि एक लिम्फेटिक सिस्टम के द्वारा ड्रेन आउट की जाती है। That is why lymphatic system के बीच में हमें इम्यूनिटी ज़्यादा मिलती है, ठीक है, गॉट इट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What will happen if the stretch receptors of the urinary bladder wall are totally removed? अगर मेरे यूरिनरी ब्लैडर से अगर आप टोटली स्ट्रेच रिमूव स्ट्रेच रिसेप्टर्स को निकालोगे तो क्या रहे हो, कैसे होगा?
There will be no micturition, urine will be continue to collect normally in the bladder, normal तो नहीं होगी। मिक्चुरेशन विल कंटिन्यू। अब एक चीज़ देख रहे हैं, एक क्वेश्चन हो सकता था बट अगर वहाँ पर एम्प्टी है ब्लैडर तो कंटिन्यू नहीं होगा, ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा कहना अच्छा नहीं रहेगा, वैसे कह भी सकते हो। Urine will not collect in the bladder, ये भी इनकरेक्ट है बेटा टोटल। तो पॉसिबिलिटी ऑप्शन ए की ज़्यादा है, there will be no micturition अगर आप उसके अंदर नहीं हो पा रही है। अगर उसके बाद भी नहीं हो पा रही है तो उसके अंदर आप उसे निकाल सकते हो, बट स्टिल ये पैसिव प्रोसेस रहेगी, ये एक्टिव प्रोसेस आप नहीं खुद से कर पाओगे। So option A must be the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, which part of the human brain is concern with the regulation of body temperature. इसे ही आप थर्मो रेगुलेशन कहते हो, इसे आप थर्मो रेगुलेशन कहते हो। ये बेटा आपका हंगर मतलब आपको भूख लगना, यही आपका थर्स्ट मतलब प्यास लगना, इसे कंट्रोल करता है। Hypothalamus is the correct answer बेटा, सही बात है, आपके फोर ब्रेन का पार्ट होने वाला है। If you haven't like this session please do it right now, like नहीं किया तो कर सकते हो। एक यंग बेबी है मेरे दोस्तों, इन्फेंट है, जो कि बस मम्मी का दूध पीता है, मतलब मदर्स का मिल्क के ऊपर फीड कर रहा है, तो उसके जो स्टूल्स पास हो रहे हैं वो थोड़े से क्वाइट येलोइश है बेटा। रीज़न क्या है, उसके जो स्टूल्स पास हो रहे हैं बेटा वो थोड़े से क्वाइटली येलोइश क्यों है, रीज़न क्या है, bile pigments pass through the bile juice, वो बेटा आपके यहाँ पर जा रहे हैं और इसकी वजह से ये कलर आपको थोड़ा सा येलोइश दिखाई दे रहा है, ठीक है। स्टार्टिंग में हम जब जन्म लेते हैं ना बेटा, वो थोड़ा सा डार्क रेडिश कलर होता है, ब्राउन कलर टाइप होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, globulins contain in human blood plasma are primary primarily involve in. Globulins का फंक्शन क्या है, हमारे प्लाज्मा के अंदर six to eight percent proteins होते हैं। ग्लोबुलिन एक होता है, अल्ब्यूमिन एक होता है, प्लस फाइब्रिनोजन एक होता है बेटा, ठीक है। तो अल्ब्यूमिन का फंक्शन ऑस्मोटिक बैलेंस होता है, फिब्रिनोजन आपके क्लॉटिंग ऑफ ब्लड में होते हैं, और हमारे जो ग्लोबुलिन्स होते हैं बेटा डिफेंस मैकेनिज्म ऑफ बॉडी में हेल्प कराते हैं। So option B is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, सेमाइनल प्लाज्मा इन ह्यूमंस के अंदर क्या रिच होता है। सेमाइनल प्लाज्मा दिया है, seminal plasma as it is NCERT का लाइन बेटा, एज इट इज एनसीईआरटी की लाइन, कोई भी छेड़छाड़ नहीं की है। सुधाकर ऑप्शन बी की तरफ मत जाना, नो एंजाइम नहीं होता, एनसीईआरटी की लाइन पढ़ लो। Fructose, calcium and certain enzymes होते हैं, एंड फ्रुक्टोज जो होता है बेटा रेप वाली केसेस के अंदर यूज किया जाता है, ठीक है, कैल्शियम भी होता है वहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which one of the following statement is true regarding the digestion and absorption of food in the humans. यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, trust me this question is important. ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है अभी के neet में। Similar type of the questions are surely going to repeat in your NEET examination, NEET 2023.
Yes, option C is the correct answer. As many students are telling me that option C is the correct. Fructose and the amino acids are absorbed through the intestinal mucosa with the help of the carrier ions like the sodium बेटा. सोडियम के द्वारा उसे एब्जॉर्ब किया जाता है, तो C is the correct answer. I think ये क्वेश्चन आपने पहले भी सॉल्व करके रखा था, दैट्स वाई आपने तुरंत कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एल्बो जॉइंट किस टाइप का जॉइंट है बेटा? एल्बो लाइक यहाँ पर आप और एग्जांपल डाल सकते हो नी जॉइंट का, नी जॉइंट का बॉल एंड सॉकेट है बेटा, बॉल एंड सॉकेट तो हमारा ये वाला है, ठीक है, तो ये नहीं है। पाइवट जॉइंट ये वाला है तो ये भी नहीं है। ग्लाइडिंग जॉइंट बेटा ये वाला है तो ये भी नहीं है। हिंज जॉइंट है बेटा, C is the correct answer. ये type of the synovial joint है बेटा, साइनोवियल जॉइंट जरूर है, so option C is the correct answer. Next question, which one of the following is considered as important step in the development of seed habit? Seed habit के स्टेप में कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है बेटा? Free living gametophyte, dependent sporophyte, heterospory और इसके साथ haplontic life cycle. Very great, बहुत बढ़िया। Dependent sporophyte is not the correct answer. Supriya, free living gametophyte is also not the correct answer. ये सोनाली, हेटेरोस्पोरी जो था मेरे दोस्तों उसकी वजह से, हेटेरोस्पोरी की वजह से मेरे दोस्तों different type of the spores की वजह से आपके डेवलपमेंट ऑफ सीड हैबिटेट हुई थी, फीमेल गैमेटोफाइट पर रिटेन करना, इस चीज़ की वजह से डेवलपमेंट आगे बढ़ी थी। तो डिपेंडेंट स्पोरोफाइट ये नहीं था बेटो, इसके अंदर आपको हेटेरोस्पोरी करना है। इस क्वेश्चन को कभी मिस मत करना, मिस मत करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। आप ऑप्शन बी को देख के भाग जाओगे, but option C is the correct answer, heterospory is the correct answer. Next question, which one of the following acids is a derivative of carotenoids? इसकी ट्रिक मैंने बताई थी मेरे दोस्तों। अगर आप कई कई लोग अगर यहाँ से महाराष्ट्र से, तो उनको मैंने बताया था मेरे दोस्तों कि हम चाचा को क्या कहते हैं, अबा करके बुलाते बेटा। तो अगर आप अबा के पास क्या कार है बेटा, सो कैरोटीनॉइड्स के डेरिवेटिव्स आपके अबा होने वाले, that is the abscisic acid, that is the abscisic acid. बहुत बढ़िया, option A is the correct answer. Great great, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मिंट के अंदर कैसे होगा? वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मिंट के अंदर कैसे होगा? क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जल्दी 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 try to solve it and if you haven't like this session please do it right now. इसका आंसर क्या होने वाला है? बहुत बढ़िया, option A is the correct answer, क्योंकि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो होता है मिंट के अंदर, मिंट रनर होता है क्या? वेट अ सेकेंड, हाँ वेट अ सेकेंड, मैं गलत कर दिया, मैं गलत कर दिया। मिंट और जास्मिन होता है ना बेटा, मिंट प्लस जास्मिन होता है ना, wait a second, mint plus jasmine होता है। सकर तो बनाना, पाइनएप्पल, क्राइसेंथेमम हो जाएगा। मिंट के अंदर कैसे होता है? रनर होता है क्या? हम्म, हम्म, क्या कहते हैं उसको? ऑफसेट तो बिल्कुल नहीं होता है, राइजोम भी बिल्कुल भी नहीं होता, सकर भी चांसेस कम है बेटा। इसके बीच में ही देख लो, इसके बीच में ही देख लो, ये आप मुझे चेक करके बता दो कोई तो ठीक है। ए या तो बी, ये दोनों में ही आंसर होना चाहिए। सकर तो बनाना, पाइनएप्पल, क्राइसेंथेमम होता है, ऑफसेट नहीं हो सकता, राइजोम नहीं हो सकता, तो बी पॉसिबिलिटी जरूर है, ठीक है, रनर है, okay got it, B possibility जरूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, यहाँ पर पूछा है कि कौन सा पार्ट प्लांट आपका मोनोशियस है, जल्दी से, which one of the following plants is monoecious?
After next ten minutes will complete this session, दस मिनट में कर देंगे बेटा। सकर था क्या? ओके, कर लेंगे बेटा चेक। इसका आंसर आपका हो जाएगा पाइनस, पाइनस आपका मोनोशियस होता है। ये भैया आज रिपीटेड क्वेश्चन है आज के सेशन के अंदर, बट इंपॉर्टेंट है, it may be asked. Next question आपके स्क्रीन के सामने, फीटल इजैकुलेशन और इजेक्शन, इजैकुलेशन कैसे होगा? Fetal ejection reflex in the human female कैसे इंड्यूस होता है? डिफरेंशिएशन ऑफ मैमरी ग्लैंड्स इल्ले, pressure exerted by the amniotic fluid ना, release of oxytocin from the pituitary, इसकी वजह से रिफ्लेक्स मिलता है, थोड़ा सा बाहर प्रेशर पुल करने में, पुश करने में हेल्प करेगा बेटा, ये कॉन्ट्रैक्शन कराता है। बट यहाँ पर पूछा है रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स आता है fully develop fetus and the placenta, as it is NCERT की लाइन थी। Next question on your screen, you just have to choose the correct option from the following. You just have to choose the correct option from the following. You have been asked about the only correct option. Menstruation, breakdown of the myometrium, no myometrium नहीं होता बेटा, एंडोमेट्रियम होता है। Ovulation, LH and the FSH attain the peak level and sharp fall in the secretion of progesterone. Sharp peak नहीं होगी बेटा। Okay. Proliferative phase, rapid regeneration of myometrium, endometrium. So option D is the correct answer बेटा। Option D must be the correct answer ना। Development of corpus luteum, secretory phase होती है और इंक्रीज सिक्रेशन होता है प्रोजेस्ट्रॉन का। तो ऑप्शन डी में क्या गलती बेटा? ऑप्शन डी तो एज इट इज करेक्ट है। देखो आप बी को पढ़ते हो, आपको लगता है कि बी करेक्ट है तो आप डी की तरफ जाते ही नहीं बेटा। तो option B is the correct answer. B correct लग रहा है बट यार सी और डी को पढ़ो तो यार हो सकता है कि उसके बीच में कुछ छुपा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, which of the following is most likely root cause why menstruation is not taking place in a normal human cycle. Just suppose there is a normal female जिसके बीच में मेंस्ट्रुएशन वगैरह सब कुछ नॉर्मल होता है, but suppose for due to some reason she is not having getting her menses, so what is the reason behind it? So what is the reason behind it? हाँ हाँ, retention of well develop corpus luteum. Corpus luteum retain नहीं करता नॉर्मल कंडीशंस के अंदर। जल्दी जल्दी जल्दी। हो सकता है बेटा प्रेगनेंसी के अंदर, अगर प्रेगनेंसी है तो प्रेगनेंसी की वजह से मेरे दोस्तों मेंसेस स्टॉप होते हैं। सो फर्टिलाइजेशन ऑफ ओम अगर होगा तो उसकी वजह से, तो उसकी वजह से मेरे दोस्तों प्रेगनेंसी की वजह से उसके बीच में साइकिल नहीं होगी। तो Swapnil option B is the correct answer, सही बात है। Yes, B mint and the jasmine is stolon ना बेटा, तो उसे हम सकर के अंदर पकड़ सकते हैं क्योंकि स्टोलन और सकर सिमिलर होते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। यहाँ पर आपको करेक्ट सीक्वेंस बताना है स्पर्मेटोजेनिक स्टेजेस का। स्पर्म की फॉर्मेशन कैसी होती है आपको बताना है। जल्दी जल्दी जल्दी। Yes, mint and jasmine should be the stolon. Stolon का स्ट्रक्चर सकर की तरह ज़रूर होता है, नहीं यार वो थोड़ा सा अलग भी होता है।
Okay, I will check it, ठीक है। तो इसके अंदर हो जाएगा स्पर्मेटोगोनिया होता है, स्पर्मेटोसाइट हो जाएगा, स्पर्मेटिड हो जाएगा, स्पर्म्स हो जाएगा। तो option C must be the correct answer. Question बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, a change in the amount of yolk and its distribution in the egg, ये क्या अफेक्ट करेगा बेटा? योक जो होता है बेटा, योक सैक हमारे अंदर होना ही क्यों चाहिए? हम तो हमारा जन्म फीमेल के अंदर ले रहे बेटा, हम तो हमारे मदर के अंदर होते हैं ना, तो योक सैक की जरूरत क्या हमारे अंदर? योक सैक का फंक्शन तो न्यूट्रिशन करना भी होता है, बट स्टिल हमारे अंदर सबसे पहले आरबीसीज की वगैरह फॉर्मेशन योक के अंदर ही होती है। तो दैट्स वाई मेरे दोस्तों पैटर्न ऑफ क्लीवेज यही इसके ऊपर डिपेंड करेगा। So option C is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने है, When breastfeeding is replaced by the less nutritive food, low in proteins and calories, दोनों के अंदर कम है मेरे दोस्तों। Infants below the age of 1 year को अंदर क्या होगा? पेलेग्रा, मैरास्मस, रिकेट्स या क्वाशियोरकोर? क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है, क्वाशियोरकोर बेटा नहीं होगा, मैरास्मस होगा, क्योंकि यहाँ पर below the age of 1 year भी दिया है और यहाँ पर कैलोरीज की भी डिफिशियंसी है बेटा, ये मैरास्मस में होता है। क्वाशियोरकोर के अंदर एक साल से ज़्यादा होता है और उस कंडीशन के अंदर कैलोरीज की डिफिशियंसी नहीं होती है। So option B is the correct answer. Next question, which one of the following types of organisms occupy more than one trophic level in a pond ecosystem? Which one of the following types of organisms occupy more than one trophic level in a pond ecosystem? Frog, phytoplankton, fish या zooplankton? Very good बेटा, option C is the correct answer, क्योंकि फिश आपके स्मॉल फिश को भी खा सकती है, ठीक है, और उसी के साथ वहाँ पर जो छोटे-छोटे प्लांट्स वगैरह होते हैं उसे भी खा सकती है, अलगी को खा सक-, खा सकती है, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़ों को भी खा सकती है, तो उसके मल्टीपल लेवल्स पर आ सकते हैं बेटा। So option C is the correct answer. Great. Next question, which one of the following has maximum genetic diversity in India? Tea, teak, mango, wheat. बहुत बढ़िया, option C is the correct answer. Yes Ashna बेटा, ऑप्शन सी आएगा। मंगू होता है बेटा, क्योंकि मंगू की हमारे यहाँ पर ऑलमोस्ट 1000 तक वैरायटीज पाई जाती है। So option C is the correct answer. Wheat is not the correct answer. Next question, Montreal protocol का एम क्या था? Control the emission of carbon dioxide, reduction of ozone depleting substances, biodiversity का कंजर्वेशन या कंट्रोल ऑफ वाटर पोल्यूशन। बहुत बढ़िया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल मेरे दोस्तों ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस के ऊपर था, लाइक सी एफ सी एस, जिसकी वजह से फ्री रेडिकल बन के आपका ओजोन लेयर क्या होता था, हमारा डेप्लीकेट होता था, ओजोन होल की फॉर्मेशन होती थी। तो option B is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, चिपको मोमेंट किसके लिए लॉन्च किया था, किस चीज़ के प्रोडक्शन के लिए? हमारे एक चाची का नाम बता दो, बिश्नोई नाम कोई किसी ने तो सुना होगा, जल्दी से। वेटलैंड्स दिया है, ग्रासलैंड्स दिया है, फॉरेस्ट दिया और उसी के साथ लाइव स्टॉक दिया है। Forest should be the correct answer, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा करेज दिखाया था लोगों ने कि पेड़ काटने से पहले आपको हमें काटना पड़ेगा, ठीक है। यस, अमृता देवी बिश्नोई चाची ने ये किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ये क्वेश्चन मैंने जानबूझकर लिया है क्योंकि अगर यहाँ पर कोई मेल है ज़्यादा खास करके तो उसे इस क्वेश्चन का थोड़ा सा आइडिया होगा बेटा। हमारे गवर्नमेंट ने कौन सी स्टेप ली है एयर पोल्यूशन के रिगार्डिंग?
Use of non polluting compress CNG by buses and the trucks, trucks दिया है बेटा, कोई भी ट्रक्स यूज़ नहीं करती है नॉर्मली, ठीक है। Compulsory mixing of 20% ethyl alcohol भी इनकरेक्ट है बेटा। Compulsory PUC pollution under control certification of petrol driven vehicles which test for the carbon monoxide and the hydrocarbons, ये आंसर करेक्ट है मेरे दोस्तों, option C is the correct option, क्योंकि अगर आप कभी भी मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे पर चले जाओगे, कोल्हापुर वाले हाईवे पर चले जाओगे, तो किसी भी बड़े बड़े हाईवे पर आपको ट्रैफिक पुलिस आएंगे और आपको पीयूसी मांगेंगे बेटा। तो पीयूसी जो होता है आपके कार के कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सी कार किस रेशियो में यूज़ कर रहे हो, कहाँ कब की पुरानी वाली कार वगैरह है, तो उसके ऊपर आपको सर्टिफिकेशन किया जाता है। बीओडी जो होता है रिवर के अंदर, वाटर के अंदर कैसे होता है, जल्दी से। BOD in a river water increases when sewage gets mixed with the river water, remains unchanged when the algal bloom occurs, has no relationship with the concentration of oxygen in the water and gives a measure of salmonella in the water. So option A is the correct answer. जब भी आपका सीवेज मिक्स हो जाएगा हमारे रिवर वाटर के साथ, तब आपका यहाँ पर बीओडी बढ़ने वाला है, बायोलॉजिकल आपका या तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड इस कंडीशंस के अंदर बढ़ जाएगा। वेरी ग्रेट, बहुत बहुत बढ़िया, सही है मेरे दोस्तों। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन के सामने है। डीडीटी के कोई रेसिड्यूज होते हैं मेरे दोस्तों, बायोमैग्निफिकेशन करते हैं, क्योंकि डीडीटी क्या होता है, डीडीटी होता है उसके साथ मर्क्यूरी भी आपका होता है। Water soluble, liposoluble, moderately toxic और non toxic to aquatic animals. एक चीज़ देखना, ये लाइपोसोल्यूबल होता है, दैट इज वाई अगर मैं मेरे दोस्तों neet एस्पिरेंट बहुत जल्दी अगर मैं थोड़ा सा भी डीडीटी खाता हूँ तो मेरे अंदर जाएगा और लिपिड के अंदर जाके स्टोर हो जाएगा, दैट इज वाई इसका कॉन्सेंट्रेशन हर एक ट्रॉपिक लेवल तक बढ़ता ही जाएगा। Next question, global agreement in the specific control strategies to reduce the release of ozone depleting substances was adopted by. Ozone depleting substances के अंदर किसने किया था मेरे दोस्तों, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था, तो मॉन्ट्रियल के अंदर ही था। सो ऑप्शन आपका आ जाएगा C is the correct answer. बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, global agreement, okay I think question repeat है। सोमैक्लोन्स कैसे ऑब्टेन होंगे? Genetic engineering, tissue culture, plant breeding, irradiation, genetic engineering. जल्दी से सोमैक्लोन्स कैसे ऑब्टेन होंगे? Genetic engineering, tissue culture, plant breeding, irradiation, genetic engineering. Yes, बहुत बढ़िया, option B is the correct answer, क्योंकि टिश्यू कल्चर के द्वारा आप एक similar type of the plant ही फिर से ग्रो कर सकते हो, तो option B is the correct answer. Very good बेटा। Next question, which of the following pairing of the diseases and its causal organisms? Root knots of the vegetables Meloidogyne sp, late blight of the potato Alternaria solani, black rust of wheat Puccinia graminis और loose smut of wheat Ustilago nuda. Option C is the correct answer. Black rust of जो आपका वीट होता है मेरे दोस्तों वो पुसिनिया ग्रामिनिस हो जाएगा। बहुत बढ़िया, option C is the correct answer. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, which of the following is not use as a biopesticide?
बायोपेस्टिसाइड की तरह कौन सी चीज़ यूज़ नहीं करोगे? Xanthomonas campestris, Bacillus thuringiensis, Trichoderma हजारियम और हजानियम, उसके साथ न्यूक्लियर आपका पॉलीहेड्रल वायरस। तो इसका ऑप्शन मैं बताना चाहूँगा, थोड़ा सा ऑप्शन आपका आउट ऑफ एनसीईआरटी है, जिसके अंदर आपका जाइथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस हो जाएगा बेटा। So option A is the correct answer. Out of NCERT question था, बट इतना ही याद कर लो कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन कोई आता है तो इसे चूज करना बेटा। नहीं नहीं, option A is the correct answer बेटा। Which of the following is a symbiotic symbiotic nitrogen fixer, important question है, और इसके प्यारे से पार्टनर का नाम भी बता दो। अब मुझे थोड़ी सी एलर्जिक कंडीशन होना स्टार्ट हो चुका है अभी, मेरा जो नोज है ना वो थोड़ी सी इचिंग कर रहा है, थोड़ी सी। अजोला ग्लोमस एजोटोबैक्टर, उसी के साथ Frankia, Frankia is the correct answer बेटा, क्योंकि ये आपका अल्नस के साथ एसोसिएटेड होता है। तो ऑप्शन आपका D is the correct answer, very great. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, अल्नस बेटा, अजोला नहीं, सोनाली वर्मा, अजोला नहीं बेटा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। Health disorder that results from the deficiency of thyroxine in adults and characterized by a low metabolic rate, increase in body weight and tendency to retain water in the tissues. तो क्रेटिनिज्म बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये बच्चों के अंदर होगा बेटा, सिंपल वाटर भी नहीं होगा। Hypothyroidism could be the cause but myxedema is the particular tendency, ठीक है। तो ऑप्शन डी के साथ जाना कोई गलत बात नहीं रहेगी, ठीक है, ऑप्शन डी के साथ जाना कोई गलत बात नहीं रहेगी क्योंकि बिकॉज पर्टिकुलर सिम्टम्स दिए तो option D could be the correct answer. Next question, which of the following statement is correct. थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना मेरी नाक के साथ। Malignant tumours may exhibit metastasis, patients who have undergone surgery are given cannabinoids, नहीं मेरे दोस्तों। Benign tumour show property of metastasis नहीं। Heroin accelerate the body functions नहीं। Option A is the correct answer क्योंकि मैलिग्नेंट ट्यूमर के पास मेटास्टेसिस होती है, तो एक जगह से जाके दूसरी जगह पर जाके मेरे दोस्तों ये ट्यूमर कॉज कर सकते हैं। So option A is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के सामने, जो the following is a pair of viral diseases. Viral diseases के पेयर चूज करने हैं, typhoid, tuberculosis, ringworm, AIDS, common cold, AIDS और दिया है dysentery and the common cold. तो इसका आंसर आ जाएगा कॉमन कोल्ड होता है राइनो वायरस की वजह से, ठीक है, एड्स होता है रेट्रो वायरस की वजह से। तो ऑप्शन आ जाएगा C must be the correct answer. बहुत बढ़िया। Vartika, NEET aspirant, Neetu, Nikita, Sudhakar, Dilip Kumar Sharma, Supriya, Aastha, Sudhakar, Bhushan and medical student. Next question आपके स्क्रीन के सामने है, a person likely to develop tetanus is immunized by administrating. एक पर्सन है जिसे टेटानस डेवलप होने ही वाला है, क्योंकि दिया इज लाइकली टू डेवलप, उससे कैसे इम्यूनाइजेशन करोगे? वीकेंड जर्म से, डेड जर्म से, प्रीफॉर्म एंटीबॉडीज और wide spectrum antibiotics. Option C is the correct answer मेरे दोस्तों, पहले से बनी एंटीबायोटिक्स दोगे, एंटीबॉडीज दोगे क्योंकि उससे डेवलप होने ही वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, use of antihistamines and steroids किस चीज़ के लिए रिलीफ देगा? यूज ऑफ एंटीहिस्टामाइंस उसी के साथ स्टीरॉइड्स।
ये तो लाल पड़ गया यार। Yes, option B is the correct answer. Allergy के अंदर हिस्टामिन्स रिलीज होते हैं तो उसके खिलाफ हम एंटी हिस्टामिन्स देते हैं और हम इसके अंदर स्टीरॉइड्स भी अप्लाई करते हैं। Next question, Alzheimer disease in the humans is associated with the deficiency of. Alzheimer disease आपने सुना होगा मेरे दोस्तों, इस कंडीशन के अंदर हमारा जो स्केलेटल मसल्स होता है बेटा, उसका जो हमारा न्यूरोट्रांसमीटर होता है उसकी डिफिशियंसी होती है। गाबा की होती है नहीं, डोपामाइन की नहीं, ग्लूटामिक एसिड की नहीं बेटा, इसके अंदर एसिटाइल कोलिन की होती है। तो option D must be the correct answer. Next question, which one of the following is commonly used in the transfer of foreign DNA into the crop plants? Crop plants के लिए किसे यूज करोगे? Penicillium expansum, Trichoderma hazardum, Meloidogyne incognita तो नेमेटोड है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन इसके पास ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड भी होता है, इसके द्वारा हम कर सकते हैं। Very good. Next question, the bacterium Bacillus thuringiensis is widely use in the contemporary biology as. Bacillus thuringiensis को हम यूज क्यों करते हैं बेटा, रीजन क्या है जल्दी? Source of industrial enzyme, indicator of water pollution, insecticide. बेटा ये किसी भी इंसेक्ट को जाके उसके गट में क्या करेगा बेटा, कोई पर्टिकुलर के यहाँ पर जाके आपका प्रोटॉक्सिन कन्वर्ट होगा टॉक्सिन के बीच में, वहाँ पर स्वेलिंग और लाइसिस कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आपको रॉन्गली मैच चूज करना है बेटा, आंखों पर पट्टी लगा के भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। टेक्सटाइल अमाइलेज श्योरली यूज करेंगे, डिटर्जेंट्स के अंदर लाइपेजेस यूज करेंगे, अल्कोहल के अंदर नाइट्रोजन इसका कोई भी फंक्शन नहीं है, तो option C is the correct answer. Fruit juice के अंदर भी पैक्टिनेसिस को यूज करोगे बेटा, तो option C is the correct answer. Next question आपके स्क्रीन के ऊपर है, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मेथड किस चीज़ के लिए यूज करते हो? पीईपी, इससे पोमैटो वगैरह बना सकते हैं, प्रोटोप्लाज्म्स को निकाल सकते हैं बेटा, यस। तो पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल किस चीज़ के लिए यूज करोगे? इसके अंदर आंसर आ जाएगा B, that is the gene transfer without a vector. तो ये आपके सेल वॉल को डिग्रेड करके प्लाज्मा मेम्ब्रेन को मिक्स करा के आपका ही बना देगा। What is true about BT toxin? जल्दी जल्दी, what is true about BT toxin? Question बहुत ज़्यादा सिंपल है, आराम से हो जाएगा, जल्दी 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 आराम से हो जाएगा। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आराम से कर सकते हो, ट्राई टू सॉल्व इट। क्या होने वाला है इसका आंसर? बहुत बढ़िया, option B is the correct answer. The inactive prototoxin gets converted into the active form in the insect gut. Insect के गट में जाके एक्टिव होगा, वहाँ पर स्वेलिंग और लाइसिस कराएगा। Next question, there is no DNA in बेटा, किसके किस सेल्स के बीच में डीएनए नहीं होता? हेयर रूट के बीच में हाँ होता है, हम डीएनए सैंपल को यूज कर सकते हैं। ई न्यूक्लिएटेड ओवम होता जरूर है बेटा। मैच्योर आरबीसी के अंदर होता है क्या? मैच्योर आरबीसी के अंदर नहीं होता है, ठीक है। मैच्योर स्पर्मेटोजोआ के अंदर भी होता है, तो ऑप्शन आ जाएगा C. The letter T in the T lymphocyte क्या रेफर करता है?
The letter T in the T lymphocyte, B के अंदर तो बोन मैरो कर सकते हैं बेटा, टी जो टी लिम्फोसाइट के अंदर होता है बेटा थाइमस को करेगा, थायराइड को, थैलेमस को, टॉन्सिल को। वेरी गुड, थाइमस को करेगा क्योंकि उसका मैचुरेशन वहां पर होता है। Yes, the last question of our today session, tiger is not resident in which one of the following national park? Tiger कहाँ पर रेसिडेंट नहीं है? जिम कॉर्बेट, रणथंभौर, सुंदरबंस या गिर? आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चन था, बट इसका आंसर डी है बेटा, गिर के अंदर। यहाँ पर लायंस वगैरह होते थे ना, तो option D is the correct answer, Gir के अंदर नहीं था। आज हमने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए? 136 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं in the time period of just 75 minutes. 75 minutes and 135 questions with discussion and concepts. हर एक चीज़ कर दी मेरे दोस्तों। अभी मुझे थोड़ा सा एलर्जिक सिम्टम्स आ रहे हैं, तो दैट्स वाई मैं चाहूँगा कि इस सेशन को मैं जल्दी एंड करूँगा बेटा, क्योंकि, अ, सुबह से, सुबह 6 से लेकर 7 बजे मैं पढ़ने को बैठा था। Till now I am studying बेटा, till now it is almost five, five P M तक पढ़ाई कर रहा था। So I am totally tired, totally exhausted and I just need some energy booster, that is called as the coffee and the Maggi combination. And also I am having some allergic symptoms, so I'd like to have, I, I would like to cut the or the end this session and thank you for attending me and thank you me for having here. So चलेगा, इस सेशन को मैं एंड करता हूँ, जल्दी मिलते हैं एक नए क्लास के अंदर। Uh, pedigree analysis, uh, nerve impulse conduction and some diagram based questions हम सॉल्व साथ में सॉल्व कर लेंगे बेटा, ठीक है। चलेगा, bye bye, have a nice day.